दुर्ग विश्वविद्यालय के छात्रों के लिए यह वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि यहाँ पर दुर्ग विश्वविद्यालय द्वारा एक नई नोटिफिकेशन जारी की गई है। यदि आप रेगुलर से हैं, प्राइवेट से हैं और सप्ली के स्टूडेंट हैं तो इस वीडियो में आपको दुर्ग विश्वविद्यालय द्वारा जारी पूरक परीक्षा 2023-24 की नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी कर दी गई है। आप सप्ली हैं तो इस वीडियो में बताए गए डेट को आप अपना सप्ली फॉर्म फिल कर सकते हैं। वीडियो स्क्रीन पर नोटिफिकेशन आप देख पा रहे होंगे। यूजी कक्षा के first year, second year, final year के यदि आप रेगुलर, प्राइवेट या एक्स स्टूडेंट हैं और सप्ली आए हुए हैं तो आप अपना सप्ली का फॉर्म फिल कर सकते हैं। चाहे आप B A, B S C, B com, B C A या B A, B Ed, B S C, B Ed के स्टूडेंट हैं तो यहाँ पे सभी के लिए आपको सप्ली फॉर्म फिल करना होगा। ठीक है, यहाँ पर डेट आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। ऑनलाइन आवेदन करने की जो डेट है आपका सप्ली के लिए वो 24 जुलाई 2023 से स्टार्ट होंगे, जिसकी अंतिम तिथि होगी आपका 7 अगस्त 2023 तक के। ठीक है, उसके बाद फॉर्म फिल करने के बाद आपको अपनी हार्ड कॉपी जो है वो जमा करनी होगी और यहाँ पर जमा जो होगा वो आप 8 अगस्त 2023 तक अपना हार्ड कॉपी जो है वो जमा कर पाएंगे। उसके बाद आपको एक चीज़ यहाँ पे और बता दें कि यदि आपने सप्ली आने के बाद रिज़ल्ट जारी होने के बाद रिवॉल्यूशन या रीटोटलिंग में फॉर्म अप्लाई किया है तो दिए हुए डेट में आप अगर फॉर्म नहीं फिल करते हैं और आपका रिज़ल्ट नहीं आया है रीटोटलिंग और रिवॉल्यूशन का, तो रिज़ल्ट जारी होने के बाद तीन दिवस के अंदर आपको ऑनलाइन आवेदन करना होगा। यानी कि 7 अगस्त 2023 तक आपका रिज़ल्ट जारी नहीं होता है और उसके बाद जारी होता है, डेट ख़त्म हो जाता है, उसके बाद भी आपको तीन दिवस का एक्स्ट्रा टाइम यहाँ पे दिया जाएगा। तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपका जब रिज़ल्ट जारी हो रिवॉल्यूशन रीटोटलिंग का, उसके बाद ही आप सप्ली का जो फॉर्म है वो फिल करेंगे। आवेदन आप किस प्रकार से करेंगे, तो जिस यूज़र आईडी पासवर्ड की मदद से आपने प्रीवियस एग्ज़ाम की जो एग्ज़ाम फॉर्म फिल किया था या जिससे आप एडमिट कार्ड वगैरह निकालते हैं, उसी यूज़र आईडी पासवर्ड से यहाँ पे आप अपना सप्लीमेंट्री का फॉर्म जो है वो फिल करेंगे। ठीक है, यहाँ पर आवेदन शुल्क की बात करें उससे पहले आपको यहाँ पे जो नोटिफिकेशन दी गई है वो आप स्पष्ट देख लें कि यदि आपका रिज़ल्ट पुनर्मूल्यांकन या पुनर्गणना हेतु दिया हुआ है या आपके रिज़ल्ट जारी होने में डब्ल्यू एच है, डब्ल्यू एच मतलब विथहेल्ड यानी कि रुका हुआ रिज़ल्ट है, तो आपके रिज़ल्ट जारी होने के बाद ही आप अपना आवेदन जो है वो फिल करेंगे। ठीक है, इससे क्या है आपको एक्स्ट्रा जो फीस लग रही है वो नहीं देना पड़ेगा। ठीक है, यहाँ पे आवेदन शुल्क इस प्रकार से हैं, बी ए बी कॉम भाग एक दो तीन और बी ए बी एड भाग एक दो तीन चार के लिए जो सप्ली का फीस है वो आठ सौ बीस रुपये है। और यहाँ पर बीएससी और बीएससी होम साइंस साथ ही बीसीए के first year second year final year और बीए बीएससी बीएड के first year second year third year fourth year के स्टूडेंट के लिए एक हज़ार पचहत्तर रुपये आवेदन शुल्क रखी गई है।
यदि आप M Phil in clinical psychology के स्टूडेंट हैं तो यहाँ पे तेरह सौ अस्सी रुपये आपका सप्लीमेंट्री यानी एक सब्जेक्ट का यहाँ पे फीस दिया गया है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका यहाँ पे आवेदन शुल्क दिया गया है, ठीक है। और I hope information जो है वो आपको समझ आया होगा। सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम से रिलेटेड अगर कोई डाउट हो या क्यूरीज हो तो आप कमेंट के माध्यम से हमें पूछ सकते हैं। आगे सप्ली एग्ज़ाम से रिलेटेड जो भी नई इन्फॉर्मेशन आएगी वो आपको प्रोवाइड की जाएगी। नए हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि सप्लीमेंट्री के टाइम टेबल या जो भी नई नोटिफिकेशन आती है वो आप तक मिल सके। इसके लिए चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए वीडियो को और साथ ही अपने दोस्तों के बीच शेयर ज़रूर करें ताकि उनको भी इस नोटिफिकेशन से जानकारी प्राप्त हो।